नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल इमेजिनरी वर्ल्ड में। दोस्तों जैन धर्म के बाद आज हम बात करने जा रहे हैं बौद्ध धर्म के ऊपर। फ्रेंड्स अगर आपने जैन धर्म की वीडियो नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहां जाकर उसको देख सकते हैं। इससे पहले जैसे आपको पता है, अगर आप रेगुलर सब्सक्राइबर हैं मेरे या डेली मेरी वीडियोज़ देख रहे हैं तो ये आज प्राचीन भारत के इतिहास का छठा भाग है। इससे पहले हम प्राचीन भारत के इतिहास के बारे में बहुत चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं। आपको सभी वीडियोस के लिंक या यूँ कहें play list की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। फ्रेंड्स मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप डेली मेरी वीडियोस को देख रहे हैं, मेरे रेगुलर सब्सक्राइबर हैं, तो ये जो मैं डेली वीडियोस यहाँ पर अपलोड कर रहा हूँ ये आपको बहुत ही हेल्पफुल होंगी। और अगर आप इनको देखते हैं डेली तो और किसी भी एग्ज़ाम के लिए आपका जो बेस है हिस्ट्री के लिए वो बिल्कुल मजबूत हो जाएगा। तो चलिए ज़्यादा बातें हम नहीं करेंगे, शुरू करते हैं सीधा बौद्ध धर्म। तो बौद्ध धर्म के संस्थापक जो थे वो थे गौतम बुद्ध, ठीक है। इन्हें एशिया का ज्योतिपुंज या लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है। इन्हें एशिया का ज्योतिपुंज जिसे इंग्लिश में लाइट ऑफ एशिया कहते हैं, ठीक है, कहा जाता है। जन्म तारीख व स्थान, इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कपिल वस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान में हुआ था। ध्यान में रखिएगा, जन्म जो है पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था और जगह थी कपिल वस्तु का लुम्बिनी नामक स्थान, ठीक है। ये किसी भी एग्ज़ाम से के हिसाब से इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो आप इस चीज़ को भी अपने माइंड में रखिएगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। आगे बात करें इनकी माता माया देवी। इनकी जो माता थी उनका नाम था माया देवी और इनकी मृत्यु आ, मतलब mahatma budh के सातवें दिन ही हो गई थी। मतलब जब mahatma budh जो थे सिर्फ सात दिनों के थे तभी इनकी माता माया देवी की मृत्यु हो गई थी। लालन पालन इनकी सौतेली माँ प्रजापति गौतमी ने किया था। सौतेली माँ थी जिन्होंने इनको पाला पाला था, उनका नाम था प्रजापति गौतमी, ठीक है। आगे बात करें जन्म का नाम, इनका जन्म का नाम था सिद्धार्थ। मतलब इनको जब पैदा हुए थे तो इनका नाम सिद्धार्थ रखा था, लेकिन mahatma budh बाद में जब इनको ज्ञान प्राप्त हुआ था उसके बाद जब ये सन्यासी बन गए थे तब जाके इनका नाम फिर mahatma budh पड़ा था। आगे हम डिस्कस करेंगे। आगे बात करें इनका विवाह सोलह वर्ष की उम्र में सोलह वर्ष की उम्र में हुआ था। किसके साथ? यशोधरा के साथ हुआ था, ठीक है। ये पत्नी का नाम यशोधरा था और इनके जो पुत्र हुए उनका नाम था राहुल, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। आगे बात करते हैं सांसारिक समस्याओं से व्यथित होकर सिद्धार्थ ने उनतीस वर्ष की उम्र में गृह त्याग किया। मतलब जब वो सिर्फ उनतीस वर्ष के थे तो उन्होंने गृह त्याग कर दिया था, मतलब सन्यासी बनने के लिए वो निकल चले थे, ठीक है, जिसे बौद्ध धर्म में महाभिनिष्क्रमण कहा गया है, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि महाभिनिष्क्रमण क्या है बौद्ध धर्म में, ठीक है। बौद्ध धर्म के अनुसार महाभिनिष्क्रमण क्या चीज़ है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो आप इसको याद रखिएगा। महाभिनिष्क्रमण है जब उन्होंने अपना घर त्याग दिया था तो उस चीज़ को फिर वहाँ पर महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। आगे बात करते हैं गृह त्याग के बाद बुद्ध ने वैशाली के आलार कलाम, ठीक है, ये एक उनके पहले गुरु हुए हैं आलार कलाम से सांख्य दर्शन की शिक्षा ग्रहण की। ये इनके प्रथम गुरु हुए, ठीक है। ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है कि इनके प्रथम गुरु कौन थे, अलार कलाम। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। अलार कलाम के बाद बुद्ध ने राजगीर के रुद्र क्रामपुत के आ, से शिक्षा ग्रहण की। ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अलार कलाम के बाद उन्होंने किससे अपनी शिक्षा प्राप्त की, तो वो जो थे वो थे रुद्र क्रामपुत, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को आप, है ना। तो आगे बात करें हम, अगर आगे देखें पॉइंट नंबर नौ तो वो है बिना अन्न जल ग्रहण किए छः वर्ष की कठिन तपस्या के बाद, मतलब बिना अन्न जल किए, ना ना ही उन्होंने कुछ खाया और ना ही पिया, छः वर्ष की इन्होंने तपस्या की। हालांकि जो जैन धर्म के तीर्थकर थे उनको बारह वर्ष तक तपस्या करनी पड़ी थी, लेकिन उन्होंने छः वर्ष की तपस्या की, कठिन तपस्या की। और फिर पैंतीस वर्ष की उम्र में, क्योंकि उन्होंने उनतीस वर्ष की उम्र में उन्होंने घर छोड़ा था, छः वर्ष तपस्या करने के बाद पैंतीस वर्ष की उम्र में इन्हें वैशाख की पूर्णिमा, वैशाख महीना था, हिंदी महीनों में वैशाख महीना था, उसकी जो पूर्णिमा थी की रात निरंजना फल्गु, निरंजना ये नदी का नाम है, फल्गु भी कहते हैं, नदी के किनारे पीपल वृक्ष के नीचे इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। ये आप ध्यान रखिएगा, इन्हें कहाँ पर ज्ञान प्राप्त हुआ था, निरंजना नदी के किनारे पीपल वृक्ष के नीचे, ठीक है। इसके बाद ये बुद्ध, और जैसे मैंने आपको बताया कि जैसे इनको ये ज्ञान प्राप्त हुआ तो ये बुद्ध कहलाए, और जिस स्थान पर इन्हें मतलब निरंजना नदी के किनारे इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई तो उस स्थान जो है बौद्ध गया कहलाया, ठीक है, बोध गया कहलाया। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। आगे बात करें, इन्होंने अपने उपदेश पाली भाषा में दिए, ठीक है, पाली भाषा में दिए। और ये पाली जो भाषा थी ये आ, मतलब आम लोगों की भाषा थी, कोई आ, जो ऐसी भाषा थी जिसको सभी लोग समझ सकते थे, ठीक है। इन्होंने अपने उपदेश पाली भाषा में कौशल, वैशाली, कौशाम्बी व अन्य राज्यों में दिए, ठीक है। ये तीन प्रमुख राज्य थे, आ, कौशल, वैशाली और कौशाम्बी, ठीक है। और पाली जो थी वो भाषा थी, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान में रखिएगा किस भाषा में इन्होंने अपने उपदेश दिए थे, तो वो थी पाली भाषा। ओके, आगे बात करें प्रमुख अनुयायी शासक, मतलब जो जाने माने शासक हुए हैं भारतीय इतिहास में, वो कौन कौन से थे जिन्होंने बौद्ध धर्म को माना, वो थे बिंबिसार, एक थे प्रसेनजित तथा एक थे उदयन। I think Udayin जो है इन्होंने जैन धर्म को भी माना था, तो ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। आगे बात करें मृत्यु, अब इनकी मृत्यु कब हुई थी? मृत्यु हुई थी इनकी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, ठीक है, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, कुशीनारा, ये जो कुशीनारा जगह में हुई थी, और ये आजकल देवरिया उत्तर प्रदेश में है। ये चीज़ आप ध्यान में रखिए, कहाँ पर हुई थी? कुशीनारा में हुई थी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, और ये देवरिया उत्तर प्रदेश में ये स्थान आजकल पड़ता है, ठीक है। जब उनकी उम्र थी अस्सी वर्ष, ओके, अस्सी वर्ष की उम्र में इनकी मृत्यु हुई थी। आगे बात करें, इनकी मृत्यु को बौद्ध धर्म में महापरिनिर्वाण कहा गया है। ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, I think सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है ये महापरिनिर्वाण किसे कहा गया है? महापरिनिर्वाण बौद्ध धर्म में महापरिनिर्वाण किसे गया कहा गया है? जब mahatma budh की मृत्यु हुई थी। ओके गाइस, आगे बात करें, बुद्ध धर्म बुद्ध के जन्म एवं मृत्यु की तिथि को चीनी परंपरा के कैंटोन अभिलेख, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़। देखिए कैंटोन अभिलेख, अभिलेख जो होते हैं हमें गुफाओं में या दीवारों पर जो भी लिखे रहते हैं, ठीक है, दीवारों पर जो भी लिखे रहते हैं चीज़ें, इसके आधार पर निश्चित किया था। अब मैंने जैसा आपको बताया कि इतिहास हमने भी नहीं देखा है, जिन्होंने देखा है उनकी मृत्यु हो गई है, तो हम इतिहास का पता कैसे लगाते हैं? इतिहास का पता हम पुरानी चीज़ों की खोज करके या उनका अध्ययन करके ही इतिहास का हम पता लगाते हैं। सेम यही चीज़ है कि mahatma budh की हमें एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ या उनकी जो आ, मरने की तिथि थी, उनकी मृत्यु की तिथि थी, वो किस तरह पता लगती है? वो लगती है कैंटोन अभिलेख। ये चीनी भाषा में, चीनी परंपरा के कैंटोन अभिलेख, ठीक है, चीनी परंपरा में एक कैंटोन अभिलेख है, उसके आधार पर निश्चित की गई है कि हाँ इतने में इनकी मृत्यु और इतने में इनकी जन्म हुआ होगा, ठीक है, अंडरस्टैंड। आगे बात करें, बौद्ध धर्म मूलतः अनीश्वरवादी है, मीनिंग कि ये ईश्वर को नहीं मानते, ये कहते हैं कि ईश्वर नहीं है, ठीक है, इनका अपना ही धर्म है। तो ये जो है सिमिलर है जैन धर्म के अनुसार, क्योंकि जैन धर्म भी अनीश्वरवादी है, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। आगे बात करें, इसमें आत्मा की परिकल्पना भी नहीं है। हालांकि जैन धर्म में आत्मा की परिकल्पना है, लेकिन इसमें आत्मा की परिकल्पना नहीं है। इससे पुनर्जन्म की मान्यता है, इस धर्म में पुनर्जन्म की मान्यता है फ्रेंड्स। तो जैन धर्म में सिर्फ जो एक सिमिलरिटी इस धर्म के साथ है वो सिर्फ इतनी है कि ये दोनों धर्म जो है अनीश्वरवादी है, मतलब धर्म जो है ये ईश्वर को नहीं मानते, लेकिन जैन धर्म आत्मा को मानती है, ये आत्मा को नहीं मानते, तो ये सिमिलरिटी इनकी नहीं है। आगे बात करें, विषम दुखों से भरा हुआ है, विषम दुखों से भरा है का सिद्धांत बुद्ध ने उपनिषद से लिया है। अब ये उपनिषद तो हिंदू धर्म में आते हैं, ठीक है, तो ये उपनिषद से लिया हुआ है, विषम दुखों से भरा हुआ है, इन्होंने अपना एक सिद्धांत। ओके, आगे बात करें, बुद्ध के अनुयायी दो भागों में विभाजित हैं, मतलब जो भक्त हैं बुद्ध के या बौद्ध धर्म के वो दो भागों में बंटे हुए हैं। अब कौन कौन से? एक तो है भिक्षुक। भिक्षुक किसे कहा जाता है? भिक्षुक कहा जाता है बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए जिन्होंने संन्यास ग्रहण किया वे भिक्षुक कहलाए। मतलब बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए जिन्होंने बौद्ध धर्म को माना और अपना सब कुछ छोड़ दिया, मतलब अपना घर बार, अपनी पत्नी पति बच्चे सब जिन्होंने छोड़ दिए वो भिक्षुक कहलाए और बौद्ध धर्म की सिर्फ सेवा की, प्रचार किया, लोगों में बौद्ध धर्म के बारे में आ, उनको बताया, वो भिक्षुक कहलाए, ठीक है। और जो नंबर दो आते हैं वो आते हैं उपासक। अब कुछ एक ऐसे भी होते हैं जो घर नहीं छोड़ते लेकिन बौद्ध धर्म को तो मानते हैं, वो उपासक कहलाए, ठीक है। जैसे कि गृहस्थी जीवन भी जिन्होंने चलाया, अपने गृहस्थी अपने बच्चों अपने पत्नी के साथ रहे, अपने पति के साथ जो स्त्रियां रही और सिर्फ बौद्ध धर्म को भी मानती रही, वो उपासक कहलाए। सिर्फ उन्होंने बौद्ध धर्म की उपासना की, अपना घर बार नहीं छोड़ा, ठीक है। तो ये था पॉइंट नंबर सतारह, ठीक है। आगे बात करें पॉइंट नंबर अठारह की बात करें तो वह है बौद्ध धर्म में सम्मिलित होने के लिए न्यूनतम आयु पंद्रह वर्ष थी। मीनिंग अगर आपने बौद्ध धर्म में होना है, सम्मिलित होना है तो आपको पंद्रह वर्ष जो है मिनिमम आयु चाहिए थी, तभी आप बौद्ध धर्म को में एंटर हो सकते थे, ठीक है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, तो कहीं कभी पूछ लिया जा सकता है कि कितनी वर्ष आयु चाहिए थी बौद्ध धर्म में एंटर होने के लिए, ठीक है। तो ये थी पंद्रह वर्ष, इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चतुर्थ बौद्ध संगीति, ये बौद्ध संगीतियाँ कुछ एक हमारे पास हैं, उसमें चतुर्थ बौद्ध संगीति के बाद बौद्ध धर्म के दो भाग हीनयान हीनयान एवं महायान में विभाजित हो गया। मतलब जो बौद्ध धर्म जैसे आ, आ, पीछे जैन धर्म भी दो आ, भागों में, दो गुटों में बंटा था, जैसे कि दिगंबर था, एक श्वेतांबर था, ठीक है, यदि आपने वो वीडियो देखी है तो उसी तरह ये बौद्ध धर्म भी चतुर्थ बौद्ध संगीति के बाद दो चीज़ों में विभाजित हो गया था, एक था हीनयान और एक था महायान। ओके, आगे बात करें सबसे पवित्र त्यौहार बौद्ध धर्म के अनुसार, जैसे हमारे यहाँ तो हिंदू धर्म है तो हिंदू धर्म में तो बहुत सारे पवित्र त्यौहार हैं, होली है, दिवाली है, ठीक है, लोहड़ी है, आ, मतलब लोहड़ी तो I think इनकी है पंजाबियों की, आ, लेकिन सभी मानते हैं, ठीक है। तो इस अनुसार इसमें बौद्ध धर्म में सबसे अधिक जो है आ, पवित्र त्यौहार है वो है वैशाख पूर्णिमा। वैशाख पूर्णिमा या जिसको हम बुद्ध पूर्णिमा कहते हैं। अब ये क्यों पवित्र है, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि पूछ सकते हैं कभी एग्जाम में कि जो बुद्ध वैशाख पूर्णिमा या बुद्ध पूर्णिमा इसलिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए सबसे पवित्र है क्योंकि इसी दिन बुद्ध का जन्म हुआ था, इसी दिन इनकी मृत्यु हुई थी और इसी दिन इनको जो है ज्ञान का आ, मतलब इनको ज्ञान मिला था, ठीक है। ये कहने का मतलब तीनों जो इनको ज्ञान की प्राप्ति, इनका निर्वाण और इनकी जो जन्म है ये इसी दिन बुद्ध पूर्णिमा के दिन ही हुआ था, तभी जाकर ये जो है इनका सबसे आ, मतलब पवित्र त्यौहार है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, कभी पूछ लिया जा सकता है क्यों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बात करें, निर्वाण बौद्ध धर्म का परम लक्ष्य है। निर्वाण मतलब मृत्यु, मोक्ष प्राप्त करना जिसको हम कहते हैं, ये इनका परम लक्ष्य है बौद्ध धर्म का कि हमने मोक्ष प्राप्त करना है, इसीलिए धरती पर पैदा हुए हैं, यही इस धर्म का परम लक्ष्य है, ठीक है। जिसका अर्थ है, निर्वाण का अर्थ होता है दीपक का बुझ जाना, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ है, दीपक का बुझ जाना अर्थात जीवन मरण के चक्र से मुक्त हो जाना। ओके, आगे बात करें, बुद्ध ने निर्वाण प्राप्ति को सरल बनाने के लिए निम्न दस शीलों पर बल दिया। मतलब सरल बनाने के लिए निम्न दस शीलों, मतलब शीलों का मतलब कुछ अपने रूल बनाए, कुछ सिद्धांत दिए, इन पर अडिग रहना पड़ेगा तभी आपको जाके जो है निर्वाण, जो मृत्यु है, जो मोक्ष है वो आसानी से मिल सकेगा। अब वो कौन कौन से हैं, यहाँ पर हम वन बाय वन उनकी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो है अहिंसा, मतलब लड़ाई झगड़ा ना करना, शांत रहना एकदम से, ठीक है, हिंसक ना बनना, ठीक है। दूसरा आता है सत्य, और आ, सत्य मतलब झूठ ना बोलना, हमेशा सत्य पर अडिग रहना, ठीक है। तीसरा आता है अस्तेय, अस्तेय का मतलब होता है चोरी ना करना, ठीक है। और चौथा आता है अपरिग्रह, अपरिग्रह का मतलब होता है संपत्ति ना रखना, ओके।
पांचवा आता है मद्य सेवन ना करना, मतलब शराब वगैरह, सिगरेट वगैरह या कुछ भी अन्य प्रकार का नशा ना करना। ओके। छठा आता है असमय भोजन ना करना, जैसा कि हम करते हैं, ठीक है। असमय का मतलब होता है किसी भी समय जब दिल किया उस टाइम भोजन कर लिया, ऐसा ना करना। मतलब भोजन का एक फिक्स टाइम होना कि इसी समय हम भोजन करेंगे, अदरवाइज़ नहीं करेंगे। लेकिन आजकल कहाँ कहाँ होता है ऐसा, ठीक है। आगे बात करें सुखप्रद बिस्तर पर ना सोना, मतलब बहुत ही मखमल के गद्दे पर ना सोना, ठीक है, इस तरह का कहने का मतलब है। धन संचय ना करना, धन का ना मतलब रखना ना कमाना, इस तरह से I think है ना। तो नंबर नौ, स्त्रियों से दूर रहना, मतलब स्त्रियों से एकदम ही दूर रहना, ठीक है, मतलब शादी वगैरह ना करना, की है तो उनको छोड़ देना, ठीक है। नृत्य गान ना करना, नृत्य गान ना करना मतलब ज़्यादा ही बहुत गीत संगीत में या एक प्रकार से सांसारिक जो भी सुख हैं उनसे एकदम से दूर रहना, ये कहने का इसका मतलब है। ओके। तो ये जो थे ये दस जो इन्होंने रूल दिए, मतलब जिनको शील कहते हैं, दस शील दिए। अगर आप इनको मानते हैं तो आप जो है निर्वाण, निर्वाण मतलब मृत्यु, जो मोक्ष है उसको आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, ये कहना था बौद्ध धर्म के अनुसार। आगे बात करते हैं कुछ एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ है इसकी गृहस्थों के लिए, मतलब जो उपासक थे, मैं जैसा आपको बताया कि बौद्ध के बौद्ध धर्म के दो अनुयायी हुए, एक तो हुए उपासक और दूसरे हुए भिक्षुक। जो उपासक थे मतलब जो गृहस्थ रहकर बौद्ध धर्म को मानते थे, उनके लिए सिर्फ पाँच, ये जो शुरू के पाँच मैंने आपको बताया, one two three four five है ना, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह, मद्य सेवन न करना। अगर मतलब जो उपासक थे उनको लिए सिर्फ यही थे कि ये पांच ही मानने उन्होंने, ठीक है। और जो भिक्षुक थे उनको दस की दस मानने पड़ते थे। अब जो उपासक हैं जो घर गृहस्थी में रहेंगे तो वो इन पांच चीज़ों को जो है फॉलो नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि अब घर में रहते हैं तो किसी भी समय भोजन कर जाते हैं, कभी इस टाइम, कभी इस काम में फंस जाते हैं, कभी इसमें, ठीक है। अब सुखप्रद बिस्तर, अब घर में तो होते ही हैं, अच्छे बिस्तर होते हैं। धन संचय, अब घर में रहेंगे, गृहस्थी में रहेंगे तो धन तो कमाना पड़ेगा। स्त्रियों से दूर रहना, अब स्त्रियों से दूर तो रह नहीं सकते, अगर घर में हैं तो शादी करेंगे, बच्चे होंगे, सब कुछ होंगे, ठीक है। नृत्य गान भी घर में होते हैं। तो ये दस चीज़ें जो है उपासक मतलब नहीं कर सकते, जिसके कारण आ, सिर्फ उनको पांच चीज़ों पर ही आ, अपना ध्यान रखना था, ठीक है। आगे बात करते हैं अनिश्वरवाद के संबंध में बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म समानता है। जैसे मैंने आपको बताया कि अनिश्वरवाद हैं दोनों धर्म ही, ठीक है। बोधिसत्व के रूप में पुनर्जन्म की श्रृंखला के अंतर्गत बुद्ध ने शाक्य मुनि के रूप में अपना अंतिम जन्म लिया, जबकि मैत्रेय तथा अन्य अनाम बुद्ध अभी अवतरित होने हैं। बौद्ध धर्म के अनुसार कि बौद्ध धर्म मतलब बौद्ध के निर्वाण के बाद, बुद्ध के निर्वाण के बाद, उनकी मृत्यु के बाद उन्होंने एक दोबारा जन्म लिया जिसका नाम है शाक्य मुनि। शाक्य मुनि के रूप में उन्होंने दोबारा जन्म लिया, जबकि अभी अंतिम अंतिम जन्म लिया था इन्होंने, ठीक है। अभी मैत्रेय तथा अन्य अनाम बुद्ध अभी अवतरित होने, मतलब अभी जो है मैत्रेय व अन्य अनाम बुद्ध जो है जन्म लेने बाकी हैं, मतलब इनका ये जो अवतार होने अभी बाकी हैं। तो फ्रेंड्स ये थे चौबीस पॉइंट। हम नेक्स्ट बात करें नेक्स्ट बात करें तो पच्चीसवां पॉइंट आता है सर्वाधिक बुद्ध मूर्तियों का निर्माण गंधार शैली, इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको ध्यान में रखिएगा। गंधार की शैली के अंतर्गत गंधार शैली के अंतर्गत किया गया, लेकिन बुद्ध की प्रथम मूर्ति संभवतः मथुरा कला के अंतर्गत बनी थी। मतलब जो बुद्ध की प्रथम मूर्ति थी जो बनाई गई थी वो थी मथुरा शैली के अंतर मथुरा मथुरा कला के अंतर्गत बनाई गई थी, जबकि सर्वाधिक मूर्तियों का निर्माण जो है गंधार शैली के अंतर्गत किया गया था। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। आगे बात करते हैं तिब्बत, भूटान एवं पड़ोसी देशों में बौद्ध धर्म का प्रचार पद पदम संभव पदम संभव नाम है गुरु रिनपांच, ठीक है, ने किया। इनका संबंध बौद्ध धर्म के वज्रयान शाखा से है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इनकी एक सौ तेईस फीट ऊंची मूर्ति हिमाचल प्रदेश रिवालसर झील में प्रसिद्ध है। ये हिमाचल प्रदेश में है, डिस्ट्रिक्ट मंडी में, ठीक है, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिए। रिवालसर झील है, ये है हिमाचल की डिस्ट्रिक्ट मंडी में, और जो है इनकी एक सौ तेईस फीट मूर्ति सबसे ऊंची मूर्ति है ऑल इंडिया में। ओके, तो आप इसको ध्यान रखिएगा, चाहे आप हिमाचल प्रदेश के तो किसी भी हिमाचल स्टेट के एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है और अदरवाइज अदर स्टेट के एग्जाम के लिए भी बौद्ध धर्म से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। एक सौ तेईस फीट मूर्ति ऊंची मूर्ति जो है वो है Rewalsar, Himachal Pradesh, district Mandi. Okay, last point बचता है हमारे पास, भारत में उपासना की जाने वाली प्रथम मूर्ति संभवतः बुद्ध की ही थी। मीनिंग ये है दोस्तों कि जो प्रथम मूर्ति मूर्ति पूजा जो शुरू हुई कि मूर्तियों को पूजा जाने लगा उनके उपासकों द्वारा, वो संभवतः सबसे पहले बुद्ध की मूर्ति ही पूजी गई थी, ऐसा मानना है इतिहासकारों का, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे आज के जो मैंने बौद्ध धर्म के बारे में सत्ताईस कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो फ्रेंड्स मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ फ्रेंड्स इसको लाइक तो ज़रूर कर ही देना यार, और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। और इसी तरह अगर आपको अच्छी लगी तो आप अपने फ्रेंड्स को अगर किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनके साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी आज की मूर्ति सॉरी वीडियो। तो इसके बाद हम फिर आपके साथ हाजिर होंगे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो भी किसी धर्म के ऊपर होगी, I think अभी मैंने चेक नहीं की है, तो आ, हम मैं ज़रूर ही उसके बारे में आपको जल्दी बताऊंगा जैसे वीडियो आएगी कल परसों तक। तो आज के बस आज के लिए बस इतना ही। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और हो सके तो इसको शेयर भी करिए, लाइक भी करिए, ताकि मेरा चैनल अच्छे से ग्रो हो सके। और आपको ये वीडियो कैसी लगी, कैसी मेरी जानकारी लगी, मेरे को कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी नहीं लगी तो इसको डिसलाइक तो ज़रूर कर ही दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।